जैहेंद स्टूडेंट्स, वेलकम तो कम्प्यूटर ऑनलाइन क्लास, तो इन दिस वीडियो तुड़े विल कंटीनू चैप्टर नमबर फाइफ, इंट्रोडक्शन टू लोगो, तो ओपन पेज नमबर 51, अब तक हम लोगो ने पढ़ा कि लोगो क्या होता है, लोगो एक कम् अपल प्रोग्राम को लिख सकते हैं, हम लोगो ने सीखा था कि MSW लोगो को कैसे ओपन करना है, MSW का फुल फाम होता है, Microsoft Windows, ओके, सो हमने ये भी देखा था कि जब MSW लोगो का विंडो ओपन हो जाता है, तो उसके कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं, में स्क्रीन क्या होता है, टाइटल बार क्या होता है, मैन्यू बार, कमांडर विंडो, ये सारी चीज़े क्या होती है, तो आज हम पढ़ने वाले हैं, टाइटल, तो देखें, टाइटल के बगल में एक ट्राइंगल शेप है, इसी को ही हम टाइटल कहते हैं, जब हम MSW लोगो का विंडो ओपन करते हैं, तो स्क्रीन के बीचो बीच में एक ट्राइंगल होता है, जिसको हम लोग टाइटल कहते ह When the MSW logo screen appears जब MSW logo screen open हो जाता है A triangle is seen in the center of the graphics window तो जो graphics window होता है वहाँ पर एक triangle दिखाय देता है जिसे हम कहते हैं turtle This triangle is known as turtle इस triangle को हम लोग turtle कहते हैं It has a pen that draws figures on the screen इस turtle में एक pen होता है जो screen पर figures को draw करने में हमारी मदद करता है Figures draw करने का काम करता है The turtle moves all over the screen as per the commands given by you in the input box और input box में जो हम command देते हैं उसी कि according ये turtle पूरे screen में move करता है और designs बनाता है, figures बनाता है So इसे turtle इसलिए कहा जाता है क्योंकि turtle मतब कचुआ होता है तो turtle इसलिए कहा जाता है क्योंकि बहुत slow-slow चलता है जितना हम input box में अपने command को type करेंगे इसी तरह से इतना ही ये चलेगा उसके आगे नहीं चलेगा तो उसलिए इसे turtle कहा जाता है So next heading is primitives Primitives क्या होते हैं The turtle works according to your command और instructions जो turtle होता है वो आपके commands और instruction के according ही work करता है These instructions are called primitives और इन instructions को हम primitives कहते हैं जो भी हम लोग command देते हैं उसे हम primitives कहते हैं Some of the primitives are FD, BK, RT, LT and home तो कुछ primitives की बारे में हम chapter पढ़ने वाले हैं जैसे कि FD, BK, RT, LT और home You can move the turtle using these primitives to draw various figures और अगर आपको इस turtle की help से अगर आपको screen पे कोई figure बनाना है कोई drawing बनानी है तो आपकी इस तरह से draw कर सकते हैं इसलिए आपको primitives पढ़ना बहुत जरूरी है कि primitive की help से ही हम लोग कोई भी figure को draw करते हैं तो first primitive है hide turtle इसका shortcut होता है ht इसी को हम लोग primitive कहते हैं ht जब हम ht लिखेंगे तो होगा क्या ht command is used to hide the turtle हमारा जो turtle है वो hide करने के काम में आता है देखिए आप लोग screen में देख रहे होंगे कि first वाले screen में आपका turtle नहीं है गाइब हो चुका है क्योंकि यहाँ पर ht command दे दिया गया है जब हम ht command टाइप करके अपने input box में enter करते हैं तो हमारा जो turtle है वो hide हो जाता है छुप जाता है और जब हमारी drawing फिनिश हो जाती है तब हम इस turtle को हटा देते हैं hide कर देते हैं ताकि हमको पूरा figure अच्छी तरीके से समझ में आ जाए next is show turtle जब अगर हमने hide कर दिया है तो वापस उसे कैसे ला सकते हैं तो उसे ला सकते है st से st का full form होता है show turtle इसका full form आपको याद करना है st command is used to bring back to the turtle on the screen screen में वापस से turtle को लाने के लिए st command का use किया जाता है st st input box में लिखके enter करते हैं तो हमारा जो turtle है वो वापस से screen पर show ना शुरू हो जाता है next command is forward यह जो command है यह important command है आप लोगों का forward command the forward of the or the fd command आप forward लिखिए चाहे fd लिखिए fd का full form होता है forward तो आप forward पूरा capital letter से भी लिख सकते हैं यह fd भी लिख सकते हैं तो वो forward ही माना जाएगा is used when you want to turtle to move forward अगर आप अपने turtle को आगे move कराना चाहते हैं मतलब आगे forward तो हम fd command का use करते हैं देखिए जैसे आपका यह turtle है वो screen के बिल्कुल center पर होता है और जब हम इस turtle को move कराने move कराने की कोशिश करते हैं आगे तो हमें लिखना पड़ता है fd means forward बट forward की बगल में हमें एक number भी देना पड़ता है कि कितने steps इसे चलाना है चली पेज नंबर 52 में लिखा हुआ बैक और बी के प्रिमिटिव इस यूज़ड वन्ट तो मूफ बैकवर्ड अब देखिए जो बैक और बी के प्रिमिटिव है यह यूज़ किया जाता है टर्टल को बैक करने में means वापस करने में देखिए जो आपने पीछे देखा था वहाँ पर टर्टल आपका center से थोड़ा ऊपर चला गया था क्यूंकि हमने वहाँ पर कर दिया था forward command तो forward means वह turtle आगे बढ़ गया लेकिन यह जो टर्टल हमारा आगे बढ़ता है वह हमेशा यह arrow होता है वहाँ से बढ़ता है जैसे आप लोग यह triangle देख रहे होंगे तो इसमें जो arrow side है उसे हम कहते head और जो पीछे की line side है जो broad side है उसे कहते हम लोग tail इस turtle में head और tail होता है यह जो आगे side जो pointed side है इसे हम कहते head तो turtle हमेशा head side से ही move करता है तो देखे हमने head side से पीछे move किया था तो forward में आगे हो गया था और backward में क्या हुआ हुआ कि वापस से अपने यह position पर आ गया वापस जहां पर हमने start किया था वहां से वापस आ गया हमने BK लिखा तो और BK क लिखेंगे 10 20 30 40 50 तो हमारा जो back command है वह apply हो जाएगा और हमारे जो turtle है वह पीछे आ जाएगा next command is right right or the rt primitive is used when you want to turtle to turn towards to the right side तो जब आप अपने turtle को right side move कराना चाहते हैं में जब आपका turtle right side आप चाहते हैं कि move करें तो आप rt लिखेंगे rt लिखने के बाद number of degree लिखेंगे कि कि डिगरी से यह move करेंगा डिगरी का मतलब होता है कितने angle से यह move करेंगे अभी आप लोग एंगल नहीं समझते होंगे तो अगर अभी आप लोगों को right side बिल्कुल अगर मूड़ना है बिल्कुल straight line तो आप लोग 90 लिखेंगे 90 डिगरी एक straight angle होता है तो जैसे कि आप figure में देख रहे हैं कि पहले सीधी लाइन गई है मतलब इसमें fd लगा हुआ है फिर उसके बाद यहां पर right side मूड़ा हुआ है तो यहां पर लिखा जाएगा rt 90 तो यहां पर आपको figure देखना है समझना है और यह भी देखना है कि जो जो यहां पर command लिखें उस हिसाब से यह drawing क इस तरह से बनती है तो आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि सबसे पहले यहां पर लिखा हुआ है commander window में fd 50 लिखा हुआ है तो देखें आगे move किया है फिर rt 90 लिखा हुआ है तो right side मूड़ गया फिर fd 50 लिखा है तो आगे चल गया फिर उसके बाद rt 90 लिखा है तो 90 ड दूरा हो जाता है जब हम इतने कमांड को लिखते हैं ठीक है तो right primitive या rt primitive से हम अपने turtle को right side move कराते हैं turn करा देते हैं इसी तरह से होता left the left or the lt primitive is used when you want to turtle to turn towards to the left side और जब आपने turtle को left side मोड़ना चाहते हैं left side turn कराना चाहते हैं तो हमको lt लिखना पड़ता है कि लिखेंगे तो हमारा जो टर्टल है वो left side turn हो जाएगा मूव हो जाएगा समझ में आगया तो कम तो नेक्स पेज़ पेज़ नंबर 53 पेज़ नंबर 53 पे लिखावा है होम प्रिमेटिव इस तो ब्रिंग टर्टल टू इस होम पोजिशन जब हम होम लिख देते हैं तो हम खुझे रोट पर बर जाता होम पोजिशन क्यों होती ऑ जो सक्रीन के सेंटर वी उसे हम हूम कहते है ने सब्सक्राइब ढरा एक नियुंअन घار म represents on T कि लिख़ने के जरूरत नहीं है कोई हम फारवन या भट नहीं करने के लिखना है बिसे अपने दlica को सो नेच्ट हेडिंस क्लियर टैक्स देप्रिमितिव सी नेच्ट प्रिमिटिव जो भी रिकॉल लिस्ट बॉक्स एग पर कमांड्स दे दिये हैं वो लिस्ट रिकॉल रिकॉल लिस्ट बॉक्स में वो एड हो जाता है लिस्ट शो हो जाती कि हमने कौन कौन से यहां पर प्रिमिटिव अपलाई किये हैं और उसको क्लियर करने के लिए हम लोगों को क्लियर टेक्ष्ट लिखना पड़ता है सीटी लिख क्लियर हो जाए जिस तरह से आप ऊपर हुले screenshot में देखेंगे कि commander window है उसमें हमारे प्रिमिटिफ लिखे हुए बद नीचे आपद सीटी एंटर कर देंगे सीटी लिख एंटर कर देंगे तो इसमें कोई भी टेक्स्ट नहीं पर नेक्स ट्रिमिटाइब और draw in graphics window ग्राफिक्स विंडो में हमने जो भी चीज ड्राओ किया हुआ हुआ है उसे clean करने के लिए हम लोग clean primitive का यूज करते हैं इसका कोई shortcut नहीं होता है इसको पूरा लिखना पड़ता है CLEAN clean Capital Letter में और ये जो भी primitive होता है इसको हमेशा Capital Letter में ही लिखा लिखेंगे एंटर कर देंगे तो हमारी जो ग्राफिक्स विंडो है ग्राफिकस ड्राइप्स इस क्रीन हाभ रच वह देख सफ हो जाएगा तो देखे दोनों में अंतर एक क्लियर टेस्ट में जो अपर प्रिमिटीव लगाया वह एक बनाई हैं वह हमारी फीगर जो बनाया है वो clean होता है okay so come to next page page number 54 next is clear screen clear screen or the CS primitive is used to clear the graphics drawn on the graphics window and brings the turtle back to its home position clear screen or clean में क्या अंतर है क्लीन करने से जो हमारा screen है वो clear हो जाएगा बट जो turtle है वो उसी position पर रुका रहेगा जहां पर अभी हमने drawing छोड़ी है लेकिन clear screen कर देंगे तो यह भी पूरे graphics को clean कर देगा screen को clean कर देगा लेकिन यह जो टर्टल हमारा है वो home position पर आजागा मतलब जिस तरह से start हमने किया था बिलकुल उसी तरह से वापस आ जाएगा समझ में आ गया तो clean और clear screen में यह अंतर है clean करेंगे तो हमारा जो graphics window है जो हमने वहाँ पर design बनाई थी और जो हमने picture बनाए था वो हमारे clear हो जाएगा लेकिन जो टर्टल है वह अपने उसी position पर रहेगी जहां पर अभी वह थी ठीक है लेकिन clear screen में क्या होता है जो भी हमने figure बनाया है वह तो clean हो गई होगा साथ में जो टर्टल है वह अपने home करना है तो आपको by लिखना पड़ेगा by by करके एंटर कर देंगे तो हमारा जो लोगों है वो बंद हो जाएगा यह ओफ हो जाएगा ठीक है यह जो विंडो हमारा यह close हो जाएगा लोगों बंद हो जाएगा समझ मैं गया इसका दूसरा एक तरीका भी है ओफ करने का हम लोग देख सकते हैं कि यहां पर एक file टैब दिया गया है file टैब में जब हम क्लिक करेंगे तो सबसे नीचे आएगे तो हमको एक exit का बटन मिलेगा जब हम exit पर क्लिक करेंगे तो हम लोगों का यह विंडो बंद ह हो जाएगा दूसरा तरीका तीसरा तरीका एक यह कि उपर आप लोगों को minimize maximize और close का बटन दिखाए देता है उपर के right side में right side में आप close button पर क्लिक कर देंगे जो cross बना हुआ है उस cross पर जब आप क्लिक कर देंगे तो भी आपका यह close हो जाएगा तो close करने के चैप्टर है लोगों आप लोगों ने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लिया इसके सारे प्रिमिटिव को आपको याद करने है एक्जाम में आपके आएगा कि कौन से प्रिमिटिव का क्या यूज होता है मैं कोई ड्राइंग बना दूंगा उसकी आपको प्रिमिटिव ल